हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबको SP tube YouTube channel में। दोस्तों आज के वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि Ration Card में सभी व्यक्तियों का ई kyc होना शुरू हो गया है। अगर आप Ration Card में अपना ई kyc नहीं करेंगे तो आपका Ration Card लिस्ट से नाम कट सकता है। तो आप अपने kyc को जल्द ही कंप्लीट कर लीजिए। आज के वीडियो में हम ये बताएंगे कि आप अपने Ration Card में कैसे चेक करेंगे कि आपका kyc हुआ है या नहीं हुआ है। अगर नहीं हुआ है तो आप अपने Ration Card में kyc को कैसे कंप्लीट करेंगे और कैसे kyc होगा ये भी मैं आपको बताऊंगा। आप ये भी देख सकते हैं कि कैसे kyc किया जाता है, लाइव प्रोसेस मैं आपको करके दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और kyc करते हैं।
दोस्तों सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन या लैपटॉप में किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको सर्च बॉक्स में टाइप कर देना है ration card e K Y C status check, ठीक है। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको आ चुका है चेक ekyc status, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, इस वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों इस वेबसाइट का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, वहाँ से जाके आप इस लिंक पे क्लिक करके डायरेक्ट अपना राशन नंबर डाल के आप अपने ration card ekyc status को चेक कर सकते हैं या आप अपना Ration Card का ekyc भी कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दे दिया हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चेक ekyc status, और यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपसे इंटर Ration Card नंबर पूछा जा रहा है। दोस्तों इस बॉक्स में आपको अपना राशन नंबर भर देना है और यहाँ पे चेक स्टेटस पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मैंने राशन नंबर यहाँ पे भर दिया है और यहाँ पे मैं चेक स्टेटस पे क्लिक करूँगा, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करूँगा चेक स्टेटस पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा डेमो ऑथो यहाँ पे डन है, बट यहाँ पे हमारा ekyc यहाँ पे देख सकते हैं कि ekyc हमारा not done है, ठीक है। यहाँ पे हमारा ekyc not done दिखा रहा है, मतलब ekyc हमारा अभी पेंडिंग है, मतलब हुआ ही नहीं है। तो यहाँ पे ekyc करना अनिवार्य हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे हम अपना ekyc करेंगे और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कार्ड का स्टेटस आपको दिखा रहा है, your card is active, मतलब आपका कार्ड एक्टिव है, आपको ekyc करना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं click here to eKYC, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आपको अगर ekyc करना है तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे, click here to eKYC वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Aadhaar link with ration card, ठीक है। यहाँ पे आपको ekyc करने के लिए यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ekyc का ऑप्शन आ चुका है। यहाँ पे आपको इस बॉक्स में राशन नंबर भर देना है और फिर से यहाँ पे आपको सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों हमको ekyc करना है, तो यहाँ पे देखिए मैंने राशन नंबर भर दिया है फिर से, और यहाँ पे हम सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे।
दोस्तों यहाँ पे जैसे ही सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा नाम आ चुका है और यहाँ पे हमारा फादर्स नेम आ चुका है। यहाँ पे आधार नंबर भी शो करा दिया गया लास्ट का, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल अप करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको दो ऑप्शंस दिखाया जा रहा है, ठीक है। और यहाँ पे दो बॉक्स भी दिया गया है, एक बॉक्स ये है और एक यहाँ पे है, ठीक है। और दो ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख रहा है link Aadhaar and mobile number, ठीक है, सीड मोबाइल नंबर ओनली, ठीक है। तो दोस्तों आप कैसे करना चाहते हैं लिंक, तो यहाँ पे दोस्तों मैं क्लिक कर दे रहा हूँ इस वाले ऑप्शन पे, लिंक आधार एंड मोबाइल, ठीक है। दोस्तों इस वाले ऑप्शन पे मैं टिक करूँगा, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आपको करना क्या है कि यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको अपना आधार नंबर फिल कर देना है। आधार नंबर भरने के बाद यहाँ पे आपको चेक बॉक्स पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करेंगे तो आपके आधार रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी चला जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे भर देना है और आपको वेरीफाई एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो जैसे ही वेरीफाई एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका आधार डाटा पूरा ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पे आपको फिर से एक बार सबमिट कर देना है और आप उस तरह से आप अपने ration card में ई के वाई सी कंप्लीट कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं पहले से ही अपना ई के वाई सी कंप्लीट कर लिया हूँ, तो आइए मैं आपको अपना ई के वाई सी स्टेटस फिर से चेक करके दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं वहीं पर फिर से आप यहाँ पे देख सकते हैं कि चेक ई के वाई सी स्टेटस पे आ चुका हूँ और यहाँ पे मैं अपना राशन नंबर डाल दे रहा हूँ और देखता हूँ कि हमारा ई के वाई सी कंप्लीट हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैंने राशन नंबर यहाँ पे फिर से भर दिया है और यहाँ पे मैं फिर से यहाँ पे यहाँ पे चेक स्टेटस पे क्लिक करूँगा, ठीक है।
तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जैसे ही मैंने चेक स्टेटस पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा चेक स्टेटस एकदम कंप्लीट हो चुका है, your card is active आ चुका है। और यहाँ पे देखिए ई के वाई सी is done, ठीक है, मतलब हमारा ई के वाई सी डन हो गया है, सक्सेसफुल हो चुका है। हम घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से अपना ई के वाई सी कंप्लीट कर चुके हैं, ठीक है। तो दोस्तों इसी तरह आप अपने घर बैठे ही अपने मोबाइल फ़ोन के माध्यम से आप अपने ration card की ई के वाई सी कंप्लीट कर सकते हैं, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आएगी। अगर वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।